आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
एक ठोस गोला एवं एक ठोस बेलन जिनकी त्रिज्याएं व घनत्व समान है तो अपनी अपनी अक्षों के परितः घूर्णन कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से हमको जड़त्व आघूर्ण किसका अधिक होगा वो बताना है। L बराबर R हमको दिया हुआ है, ठीक। जहाँ पर L क्या चीज़ है, L लंबाई है, ठीक है, R क्या चीज़ है, त्रिज्या है। तो बेलन की लंबाई ये कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं हम, किस तरीके से, ये L, ठीक है, और R त्रिज्या जो होगी वो पृष्ठीय क्षेत्रफल के लिए त्रिज्या जो होती है वो लिख लेंगे R, ठीक है। अब यहाँ पर दोनों के लिए त्रिज्याएं समान है दिया गया है, घनत्व समान है दिया गया है, ठीक। द्रव्यमान नहीं दिया गया है तो द्रव्यमान की जगह हम घनत्व के रूप में बना लेंगे, आयतन गुना घनत्व, ऐसा आयतन हम ज्ञात कर ही सकते हैं। हमको निकालना क्या है, जड़त्व आघूर्ण किसका अधिक होगा, तो हम अनुपात निकाल सकते हैं। अगर हम गोले के जड़त्व आघूर्ण की बात करें आई गोला, तो उसके लिए हमारे पास में सूत्र क्या होता है वो देखेंगे। वैसे ही आई बेलन, मतलब बेलन के जड़त्व आघूर्ण की बात करें तो उसके लिए सूत्र क्या होता है वो देखते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं। गोले के लिए जड़त्व आघूर्ण का जो सूत्र होता है वो होता है दो बटे में पाँच एम आर की घात में दो, जहाँ एम द्रव्यमान है, आर त्रिज्या है। एम वन लिख लेते हैं क्योंकि गोले के लिए एम वन लिख लेंगे और बेलन के लिए एम टू लिख लेंगे। तो बेलन के लिए अगर हम जड़त्व आघूर्ण का सूत्र देखें तो वो होता है एक बटे दो द्रव्यमान एम टू लिख लिए और त्रिज्या की घात में दो। त्रिज्या दोनों के लिए समान है तो आर वन आर टू लिखने की आवश्यकता नहीं है, एक दूसरे को ये काट देंगे, ठीक है। अब हम अनुपात ले लेते हैं, चलिए आगे आगे ही पक्ष से अनुपात लेते हैं। आई गोला बटे में आई बेलन, मतलब गोले का जड़त्व आघूर्ण बटे में बेलन का जड़त्व आघूर्ण का अनुपात क्या क्या आएगा, दो बटे पाँच यहाँ आ गया, नीचे में एक बटे दो आ गया, ठीक है। गुणे में क्या आया, आर की घात दो तो दोनों का कट गया, ठीक है। द्रव्यमान देखे गोले का, तो गोले का द्रव्यमान कै, कैसे निकाल सकते हैं हम, गोले का आयतन गुना घनत्व। अब गोले का आयतन जो है उसको लिख लेते हैं सीधे से वी गोला, ठीक, घनत्व लिख लेते हैं रो, ठीक है। और नीचे हम आयतन का निकाल, आयतन बेलन का निकाल लेते हैं, तो बेलन का आयतन लिख लेते हैं वी बेलन और घनत्व लिख लेते हैं रो। तो रो एक दूसरे को आपस में काट देंगे, एक बटे दो को गुने में लेके जाऊंगा तो दो बटे एक हो जाएगा, ठीक है। तो उसके पश्चात हम आगे क्या लिख सकते हैं कि दो बटे पाँच और एक बटे दो को ऊपर ले गया तो दो बटे एक हो गया गुने में। अब उसके पश्चात क्या बचा है, गोले का आयतन। तो गोले का आयतन का सूत्र हमको मालूम है क्या है, चार बटे तीन पाई आर की घात में तीन, जहां आर क्या है, गोले की त्रिज्या है। और बटे बेलन का आयतन लिख लेते हैं, रो तो हमने काट दिया, दोनों पक्षों में समान था, दोनों ही समान घनत्व के पदार्थों से बने हैं गोला और बेलन, ठीक है। तो यहाँ अब बेलन का आयतन क्या आ जाएगा हमारे पास में, पाई आर की घात दो एल, ठीक है। L बराबर आर हमको प्रश्न में दिया गया है, L क्या है, लंबाई हमने पहले ही बताया था, लंबाई जो है त्रिज्या के समान है, L बराबर आर, तो आर की घात दो गुना L को आर की घात दो गुना आर भी लिख सकता हूँ, या फिर आर की घात तीन भी लिख सकता हूँ। तो आर की घात तीन एक दूसरे को काटेंगे, पाई से पाई कटेगा, चार बटे तीन बचेगा, ठीक है। अनुपात निकाल रहे थे तो क्या बच गया हमारे पास में, दो गुना दो चार हो गया, नीचे पाँच गुना एक पाँच हो गया, गुना चार बटे तीन, ये बच गया। तो पाँच गुना तीन करेंगे मान आएगा पंद्रह, ऊपर में चार गुना चार करेंगे मान आएगा सोलह। सोलह बटे पंद्रह आया हमारा अनुपात आई गोला बटे में आई बेलन का। हमको देखना था कि किसका मान अधिक है, तो कैसे देखेंगे, तिर्यक गुना कर देंगे पंद्रह का आई गोला से, चलिए कर देते हैं, पंद्रह का गुना कर दिए आई गोला से और सोलह का गुना हो जाएगा किससे, आई बेलन से। सोलह आई बेलन मतलब बेलन का जड़त्व आघूर्ण का गुना अगर सोलह से करें तो मान जो आएगा वो जो गोले का जड़त्व आघूर्ण जो रहेगा उसके पंद्रह गुने के बराबर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ किसका मान अधिक हो गया, ये सोलह अधिक है पंद्रह से, मतलब यहाँ पर बेलन जो है जड़त्व आघूर्ण उसको कम होना चाहिए गोले के जड़त्व आघूर्ण से, तभी जाके हमारा मान संतुलित होगा। तो इस तरीके से हम क्या देख रहे हैं, समीकरण संतुलित करने के लिए जो गोला का जड़त्व आघूर्ण है उसका मान बेलन के जड़त्व आघूर्ण से अधिक होना चाहिए, ठीक है, तभी जाके ये जो ऊपर समीकरण हमें मिला है वह संतुलित होगा। तो यही दिए गए प्रश्न के लिए हमारा उत्तर था। हमको ये देखना है कि जड़त्व आघूर्ण किसको बड़ा दिया गया है, ठीक है। प्रश्न में जड़त्व आघूर्ण किसका अधिक होगा ऐसा पूछा गया है, तो हमने नीचे अभी क्या निकाला, गोला का जड़त्व आघूर्ण बेलन से अधिक आ रहा है, तो ठोस गोले का जड़त्व आघूर्ण जो है वो विकल्प क्रमांक ए पे ही हमको दिख रहा है अधिक मान के लिए, ठीक। तो विकल्प ए दिए गए प्रश्न के लिए सही विकल्प है दोस्तों। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।